Hello friends, this is Manoj Shukla. स्वागत करता हूं आप सभी का इस चैनल पे। इसका नाम है GAYATRIeducationclasses। अब देखिए, आप सभी को सीधे एक चीज़ समझाता हूं। आपने देखा होगा कि जो भी पैराग्राफ एग्जाम में आते हैं, है ना, जो भी एग्जाम में पैराग्राफ आते हैं वो कहाँ से आते हैं? वो जैसे कोई भी इंग्लिश का न्यूज़पेपर है, द हिंदू हो गया या टाइम्स ऑफ इंडिया हो गया या कुछ भी ऐसा न्यूज़पेपर है, उसमें से क्या करेंगे, वो उसकी कटिंग उठाएंगे और आपके पास चिपका देंगे, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, कई बार आप जब पैराग्राफ सॉल्व करेंगे जो आपके एग्जाम में आ गए हैं, चाहे आप, अ, आई बी पी एस दे रहे हो, चाहे आप एस एस सी दे रहे हो, तो इसको क्रैक करने का तरीका क्या है, उसमें हम देखिए स्टोरी लाइन तो नहीं पढ़ सकते, है ना, इतना टाइम आपके पास नहीं होता है। कई इसके लिए आपको बहुत स्पीड चाहिए, बहुत सारी प्रैक्टिस चाहिए, वो सब ठीक है, लेकिन कुछ वोकैब के क्वेश्चंस होते हैं, हम वो तो कर ही सकते हैं। अब वोकैब के लिए क्या करना है कि आपको ये पता होना चाहिए कि अभी मार्केट में कौन सी वोकैब बहुत ज़्यादा चल रही है, ठीक है। तो आप ये काम नहीं कर पा रहे हो तो ये काम मैं आपके लिए कर रहा हूँ, ठीक है। आपके लिए आज से मैं डेली टेन वोकैब्स तो लूँगा ही लूँगा और उसे लाऊंगा। डेट है ना, आज से लिख लीजिए, बाईस से स्टार्ट होगा, फिर आपके जो भी एग्जाम आते रहे। और होगा क्या कि अपन अगले वाले में पुराना पहले रिवाइज करेंगे और तब अपन आगे चलेंगे, तो इससे आपका रिवीजन भी तो चला जाएगा और आप आगे भी पढ़ते चले जाएंगे, ठीक है। तो जैसा कि आप देख रहे हो अभी क्या चल रहा है, आपने देखा है कि पंजाब में अभी दो बार जो है लोगों, एक, दो लोगों को घसीट के मार दिया गया, यानी भीड़ ने मार दिया, ठीक है। अब यहाँ से कुछ वोकैब आपको याद रखनी है, जैसे कि जब भीड़ मारती है तो उसे मॉब कहते हैं। जब भीड़, भीड़ जो होती है ना, भीड़ जो गुस्साई हुई भीड़ होती है उसे मॉब कहते हैं। देखिए कुछ चीज़ें होती हैं उनको क्लियर करिए। जैसे एक होता है आपने सुना होगा मॉब, एक होता है आपने सुना होगा क्राउड, ठीक है। तो इनमें फ़र्क क्या होता है? क्राउड का मतलब होता है सिर्फ भीड़, ठीक है, लेकिन अगर इसी भीड़ में मैं गुस्सा डाल दूं तो इस भीड़ को कहते हैं मॉब, है ना। यानी कि ये हो गई भाई गुस्साई हुई भीड़, गुस्साई हुई भीड़। ये बात क्लियर हो गई आपके। बस इस तरह से कुछ चीज़ आपको पढ़नी है। अब देखो हत्या, अब हत्या करने के लिए तो अपन सभी को पता है कि अपन मर्डर यूज करते हैं, ठीक है, लेकिन क्या है आपको ये पता है कि हत्या करने को एक चीज़ और कहते हैं, उसे कहते हैं लिंचिंग, उसे कहते हैं लिंचिंग। अब आपको ये वर्ड अंडरलाइन कर देंगे और आपसे मीनिंग पूछ लेंगे, और चार ऑप्शन में एक ऑप्शन मर्डर भी होगा। अब अगर आपने लिंचिंग पढ़ी है तो आपको पता है, नहीं तो नहीं पता है। क्लियर हो गई बात? तो मैंने क्या कहा, क्राउड मतलब शांत सी भीड़, अगर उसी भीड़ में गुस्सा डाल दूं तो उसे कहते हैं मॉब, ठीक है। अगर हत्या करना है तो मर्डर है, लेकिन मर्डर के अलावा एक चीज और क्या चलेगी, लिंचिंग। अब आप मुझे बताइए कि मॉब लिंचिंग अगर एक साथ कहीं लिखा है, मॉब लिंचिंग, मॉब लिंचिंग का केस आया है, तो इसका मतलब क्या हुआ? मॉब मतलब गुस्साई हुई भीड़, लिंचिंग मतलब हत्या, मतलब गुस्साई हुई भीड़ ने किसी की हत्या कर दी, वही केस हमारे पास आया है। और यही चल रहा है दोस्तों पंजाब में, आपने देखा गोल्डन टेम्पल में भी, है ना, एक बंदे ने क्या कर दिया भैया, एक जो पवित्र ग्रंथ है, है ना, उसको उसने फाड़ने की कोशिश करी या छीनने की कोशिश करी या कुछ भी करने की कोशिश करी, वो उसके ऊपर चल के चला गया, मतलब उसने अपमान किया, है ना, उस धर्म का अपमान किया। तो आपको मालूम है जब पवित्र मतलब अपवित्र कर दिया, तो जब उसने पवित्रता को अपवित्रता में बदल दिया तो इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं सैक्रिलेज। इसे क्या बोलते हैं? सैक्रिलेज, ठीक है, सैक्रिलेज कहते हैं। सैक्रिलेज मतलब अपवित्र करना, अपवित्रीकरण, समझिए आप मेरी बात। तो अपवित्रीकरण से क्या हुआ कि वहां की जो भीड़ थी वो गुस्साई, यानी कि मॉब गुस्साया, गुस्साई भीड़ को मॉब ही कहते हैं, और लिंचिंग कर दी उसी बंदे की जिसने पवित्र यानी सैक्रिलेज किया था, यानी उसका मॉब लिंचिंग कर दिया, ठीक है। तो क्यों किया? Due to lynch, due to sacrilege. आप समझ पा रहे हैं मेरी बात? बहुत बढ़िया। तो इसीलिए मैंने कहा सैक्रिलेज का मतलब अपवित्रीकरण हो गया, लिंचिंग का मतलब हत्या करना यानी मर्डर करना हो गया। अब ध्यान से देखिएगा ये, लेकिन उसने सैक्रिलेज तो किया, अपवित्रीकरण किया, लेकिन अपवित्रीकरण तो हो गया, अब उसका पवित्रीकरण होगा, लेकिन उसने अपमान भी तो किया है। अब बात है कि अपमान यानी कि इंसल्ट, यहां पर अब वो क्या है, अब जमाना बदल गया। इंसल्ट जब बोला जाता था तब अलग चीज थी, अब इंसल्ट के दो अलग अलग शब्द है, आपको दिख रहे हैं, एक को कहते हैं प्रोफेन और एक को कहते हैं ब्लास्फेमी। ये दोनों ही अपमान करना होते हैं, लेकिन अब बहुत ध्यान सुनिएगा, जब आप प्रोफेन कहते हैं तो किसी को डिसरिस्पेक्ट यानी इंसल्ट करना, किसी को गंदे तरीके से बैड मैनर्स दिखाना या उसकी इंसल्ट ही कर देना चुपचाप से, उसे हम प्रोफेन कहते हैं। लेकिन बात यह है कि इंसान का अपमान करने को प्रोफेन कहेंगे, लेकिन वहीं पर आपने किसी पवित्र चीज़ का अपमान किया है, है ना, कोई भी पवित्र चीज़ हो जाए वो, ठीक है। तो पवित्र चीज़ का जब हम अपमान करते हैं या उसके बारे में गलत कहते हैं, अपशब्द कहते हैं, तो उसे ब्लास्फेमी कहते हैं। इसीलिए ब्लास्फेमी का मतलब देखिए, ईश निंदा, ईश्वर की निंदा करने को ब्लास्फेमी कहा जाता है और मनुष्य की डिसरिस्पेक्ट करने को प्रोफेन कहा जाता है। आप क्लियर रहेंगे। गुस्साई भीड़ मॉब थी, उसने भैया क्या किया, लिंचिंग यानी कि भीड़ ने मार दिया तो वो लिंचिंग हो गई, यानी हत्या करना, मर्डर करना हो गया। सैक्रिलेज के कारण ऐसा हुआ, क्योंकि सैक्रिलेज का मतलब क्या होता है, सैक्रिलेज का मतलब होता है किसी चीज का अपवित्रीकरण करना। अपवित्रीकरण से क्या हुआ, उसने ईश्वर की निंदा कर दी, ऐसा लोगों ने माना, ऐसा सिखों ने माना, ठीक है, और उसको मार दिया। हालांकि ये गलत है, कानून यहाँ पर दिए हुए हैं, है ना, कानून सबसे बड़ा होता है, हाथ में नहीं लेना चाहिए कानून को, समझ गए आप। तो सैक्रिलेज मतलब लिंचिंग मतलब प्रोफेन मतलब इंसानों का, ब्लास्फेमी मतलब ईश्वर की निंदा। क्लियर हो गई बात। अब देखिए आगे चलते हैं, है ना। <clears throat> यहां पर आपको दो शब्द दिखेंगे, एक होता है डीम्ड, एक होता है रेकन, है ना। डीम्ड और रेकन। देखिए डीम्ड का मतलब क्या है, to have a particular opinion about something, किसी बात को विशेष रूप से, देखो दोनों का मीनिंग समझना होता है, मानना होता है। आप इस रेकन का मतलब भी मानना है, समझना है, डीम्ड का मतलब भी मानना है, समझना है। फर्क सिर्फ इतना है कि जब आप विशेष रूप से समझते हैं या मानते हैं, विशेष रूप से, है ना, किस चीज को समझते हैं, किसी बात को विशेष रूप से समझते हैं तो उसे डीम्ड कहते हैं। और जब आप सिर्फ नॉर्मली मान लेते हैं, समझ लेते हैं, कोई विशेष रूप से नहीं समझा मैंने माना, बस मैंने नॉर्मली समझ लिया या मान लिया, तो उसे रेकन कहते हैं। दोनों में अंतर समझिएगा आप, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, एक और शब्द समझा रहा हूं फिर जोड़ूंगा, क्योंकि डीम्ड प्रोप्राइटरी एक साथ लिखा जाता है कभी कभी, तो आपको समझाऊंगा मैं। तो प्रोप्राइटी मतलब, प्रोप्राइटी मतलब क्या होता है, करेक्ट एंड एक्सेप्टेबल। ये एंड है <clears throat> correct and acceptable moral and social behaviour, मतलब सही और अपनाए जाने लायक सामाजिक व्यवहार, है ना, मतलब आप कह सकते हो कि औचित्य है, ठीक है, हम मतलब हाँ औचित्य है, सामाजिक है तो औचित्य है, ऐसा हो गया। तो अब आप मुझे बताइए कि कहीं पर भी डीम्ड का मतलब क्या हुआ, मैंने बताया किसी किसी चीज को विशेष रूप से समझना या मानना। प्रोप्राइटी का मतलब क्या बताया मैंने, औचित्य है क्योंकि वो सामाजिक है। अब अगर मैं दोनों कहीं एक साथ लिख दूं डीम्ड प्रोप्राइटी, डीम्ड प्रोप्राइटी, तो मतलब किसी चीज को औचित्य मानना, है ना, क्योंकि वो समझ गए ना, तो बस ऐसे ही चलता भी है। तो डीम्ड प्रोप्राइटी का मतलब होता है किसी चीज को औचित्य मानना। होप सो आप समझ पा रहे होंगे मेरी बात को, ठीक है। रेकन मतलब सिर्फ मानना समझना हो गया। अब आता है precinct, precinct, C I N C T, precinct. इस प्रीसिंक्ट का मतलब क्या होता है? प्रीसिंक्ट का मतलब होता है किसी भी शहर में एक ऐसी जगह जहां पर कार्स नॉट अलाउड, है ना, a special area of shops, है ना, नगर की एक ऐसा ऐसी जगह जहां पर एक टाउन का जहां पर कार को अलाउड नहीं है। अब आप ये मत सोचिए कि सिर्फ कार के लिए है, कैसा नहीं, अब आप ऐसी कोई भी जगह चले जाइए जहां पर कोई चीज़ अगर अलाउड नहीं तो आप उसके लिए प्रीसिंक्ट बोल सकते हैं। तो आपको ध्यान रखना है ये प्रोप्राइटी और प्रीसिंक्ट भूलना नहीं। प्रोप्राइटी मतलब किसी चीज़ को औचित्य मानना, डीम्ड मतलब विशेष रूप से समझना या मानना, और रकन मतलब सिर्फ मानना या समझना, और डीम्ड प्रोप्राइटी मतलब किसी चीज़ को औचित्य मानना, और प्रीसिंक्ट मतलब वो जगह जहां पर कार अलाउड नहीं है, ठीक है। अब चलिए देखिए भाई और कुछ शब्द बताए तो मैं आपको। अब देखिए कुछ तो बड़े प्यारे हैं। क्या होता है कि कई सारे लोग जो होते हैं झगड़ालू होते हैं, तो इन झगड़ालू लोगों को आप क्या बोलते हैं इंग्लिश में? इन झगड़ालू लोगों को इंग्लिश में कहा जाता है, मतलब झगड़ालू जो होता है उसे कहते हैं कैंटन कैरस, can ten कैरस, C A N T A N K E R O U S, ठीक है। कैंटन कैरस मतलब कि हो गया झगड़ालू। सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड यहाँ पे देखिएगा रेडिकल। रेडिकल के दो मीनिंग होते हैं साहब। कभी-कभी आप देखना रेडिकल का एक मीनिंग होता है मौलिक। मौलिक मतलब बिल्कुल बेसिक, मतलब बिल्कुल एलिमेंटल, मतलब फंडामेंटल, समझ रहे हैं आप? आपने देखा होगा फंडामेंटल प्रॉपर्टी आप पढ़ते हो तो इसका मतलब क्या है, बिल्कुल बेसिक प्रॉपर्टी पढ़ रहे हो, बिल्कुल एलिमेंटल प्रॉपर्टी पढ़ रहे हो, ठीक है। उसके नीचे कुछ नहीं होता, उसके ऊपर ही जो होता है तो होता है। सबसे नीचे की प्रॉपर्टी को ही, यानी जहां से शुरुआत होती है, बिल्कुल बेसिक स्टार्ट पॉइंट, उसे कहते हैं मौलिक। लेकिन रेडिकल के एक और मीनिंग होता है दोस्तों, उसे कहते हैं उग्र। कई आपने देखा होगा रेडिकल ग्रुप्स जो है वो घूम रहे हैं। रेडिकल ग्रुप का मतलब उग्र लोग, यानी जो हमला कर सकते हैं, खतरनाक लोग, तो उन्हें रेडिकल ग्रुप्स कहा जाता है, ठीक है। तो रेडिकल के दो मीनिंग होते हैं, एक मौलिक भी होता है, एक उग्र भी होता है। ये भी बहुत हाईलाइट है, इसलिए वर्ड मैंने आपके लिए लिया है। तो आपके लिए मैं डेली लूंगा। तो आपके पास क्या है ना, जो टफ वर्ड है उनके सारे आ जाएंगे। देखिए दोस्तों एनडीए या फिर इसके बाद अब सीडीएस का भी एग्जाम आने वाला, सीडीएस का एग्जाम आएगा जब, तो उसमें भी आपको ये देखने को मिलेगा। क्लियर होगी बात, ठीक है। इस तरह से ही वर्ड वहां पे आते हैं। तो झगड़ालू कैंटन केरस हो गया। अब एक बचता इनकम्बेंट। इनकम्बेंट, इनकम्बेंट का मतलब होता है पदधारी, पदधारी यानी कि लीडरशिप, यानी कि लीडरशिप, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं कि आपको चीज़ समझ में आई होगी, है ना, और अच्छा लगा होगा ये वीडियो। जैसा भी लगा हो दोस्तों मुझे बताइए कमेंट करके, ठीक है। और आपको पता ही है कि भाई जो हमारा कोर्स चल रहा है, पूरा इंग्लिश का कोर्स प्रिपेयर हो गया है दोस्तों, पूरा का पूरा प्रिपेयर हो गया है, है ना। आपको करना कुछ नहीं है, गूगल प्ले से जाना, गूगल प्ले में जाना, गूगल प्ले स्टोर में, वहाँ पर GEC यानी कि GAYATRIeducationclasses को सर्च मारना, डाउनलोड करना, वहाँ पर आपको मेरा बनाया, मेरा खुद का बनाया बिल्कुल आसान भाषा में आपके एग्जाम को क्वालिफाई करने लायक, है ना। आप बिल्कुल समझ जाओ कि इंग्लिश अगर आपकी बिल्कुल जीरो है, आप उस पूरे लेक्चर को परचेस करो, आप उसको देखो, और मैंने सबसे कम रेट रखा है, आप जाकर के देखिए, आप खुद को मालूम चल जाएगा। कई सारे बच्चे पढ़ भी रहे हैं, आप भी पढ़िए, है ना, उसका फायदा उठा रहे हैं, आप भी उठाइए, और चिंता मत करिए, उसमें मैं अपडेट करता रहता हूँ। अभी भी ईडीएम या वोकैब जो है उसमें अपलोड होते रहते हैं, तो आप उनको पढ़ते रहो, देखते रहो, ठीक है। पैराजम्बल वगैरह भी उसमें अपलोड हो रहे हैं, सब हो रहे हैं, किस तरह से करना है सब मैंने वहाँ पर बताया हुआ है, ठीक है। और आप बिल्कुल चिंता मत करो, मैंने हर एग्जाम के लेवल को उसमें टच कर दिया। मैं आपके लिए 100 चीज़ें नहीं करना चाहता, ठीक है, मैं आपके लिए एक ही चीज़ में सब कुछ कर देना चाहता हूँ, ठीक है। अगर इंग्लिश मतलब फिर चाहे वो किसी भी एग्जाम में आती हो, उस लायक मैंने सारी इंग्लिश दे दी है। अब आप सिर्फ इसको एग्जाम के लिए मत सोचिए, उस इंग्लिश को ऐसा सोचिए कि भाई अगर ये मैंने सीख ली, ठीक है, तो समझ जाइए कि अब आप किसी भी एग्जाम में बैठ जाइए, आपको वो मदद मिलेगी। क्लियर होगी बात, ठीक है। तो बस इसी के साथ दोस्तों मैंने कहा आपसे गूगल प्ले से जाना, GAYATRIeducationclasses एक प्ले, अ, जो ऐप है उसे डाउनलोड करना, उसमें आपको मेरा कोर्स मिल जाएगा, ठीक है, उसे परचेस करना और सारी की सारी चीज़ें उसमें पढ़ लेना। और डेली बुक ऐप की चिंता मत करो, वो मैं यहाँ पे आपको पढ़ाऊंगा ही पढ़ाऊंगा, ठीक है, और वहाँ तो मैं बता ही रहा हूँ, ठीक है। तो आपने मुझे सुना उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, और सुरक्षित रहें, है ना, मामले बढ़ रहे हैं वैसे भी, ठीक है। चलिए दोस्तों।